Hello guys, welcome back to my channel Best Knowledge. Today is my topic nursing care on AIDS in pregnancy. तो आज का जो टॉपिक है असाइनमेंट रहेगा, AIDS इन PREGNANCY पर रहेगा। तो ये असाइनमेंट है जो मैं अभी आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, ये बीएससी वाले, GNM थर्ड ईयर वाले बना सकते हैं, चाहे फर्स्ट सेकंड हो तो वो भी बना सकते हैं, राइट। सब्जेक्ट रहेगा community health nursing second. Submitted to respected ma'am का नेम लिखेंगे, यानी कि आपकी जो भी मैम है जिन्होंने आपको ये असाइनमेंट बनाने को दी है तो उनका आप नेम लिखेंगे। सबमिटेड ऑन में आप डेट मेंशन करेंगे, जिस भी डेट को आप असाइनमेंट सबमिट कर रहे हैं। सबमिटेड बाय में आप अपना खुद का name, class, right, roll number. तो ये असाइनमेंट का फ्रंट पेजेस रहेगा और आपको अच्छे से डेकोरेट करना है। और चाहे तो आप कलरफुल स्केच का यूज़ कर सकते हैं, चाहे ब्लैक कलर का स्केच या मार्कर, राइट, तो आप उससे भी बना सकते हो, वो आप पर डिपेंड करता है। इसके बाद नेक्स्ट जो पेजेस है सेल्फ आइडेंटिफिकेशन, इसमें आपको क्या करना है, खुद का इसमें पूरा डाटा लिखना है, जैसे कि name, age, and classes and roll number, college, topic, topic क्या है। एंड इसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा बायोडाटा ऑफ द पेशेंट। इसमें आप पेशेंट का बायोडाटा देंगे, राइट। नेम क्या है उनका, एज क्या है, सेक्स क्या है, मेल फीमेल है, और हस्बैंड नेम और रिलीजन क्या रहेगा, ऑक्यूपेशंस क्या है, और इसके बाद एजुकेशंस लेना है उसका, वार्ड नेम लेना है, डायग्नोसिस क्या है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आएगा प्रेजेंट इलनेस। इसमें आप क्या करेंगे, प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री लेंगे पेशेंट की, राइट, कि उसको क्या क्या प्रॉब्लम आई है तो वो सब आप इसमें मेंशन करेंगे। प्रेजेंट सर्जिकल हिस्ट्री लेंगे, राइट, अगर कोई भी, अगर पेशेंट का अगर कोई भी ऐसा सर्जिकल हिस्ट्री है तो उसके बारे में आप मेंशन करेंगे। नेक्स्ट है पोस्ट एंड इलनेस, राइट। इसमें क्या रहेगा, past sorry illness and past medical history लेंगे पेशेंट की, पास्ट सर्जिकल हिस्ट्री लेंगे, अगर कहीं भी कुछ पा, पास्ट में अगर सर्जरी हुई है उसकी हिस्ट्री लेंगे और मेडिकल हिस्ट्री लेंगे। नेक्स्ट है सोशो इकोनॉमिक स्टेटस। इसमें क्या होगा, name of the house, name of the room and ventilation and sanitation and toilet facility, house condition, ठीक है, इसमें आप देंगे पूरा। नेक्स्ट है पर्सनल हिस्ट्री देंगे, diet, habit, energy and sleeping, bowel and hygiene, bladder hygiene के बारे में, नॉर्मल है या नहीं है, या कोई मतलब कोई प्रॉब्लम आई तो वो भी आप लिखेंगे इसमें। और इसके बाद आएगा फैमिली हिस्ट्री, नेम देना है, ठीक है, कितने मेंबर हैं, age, sex, relation, occupation, remark करना है। फैमिली ट्री आपको इस टाइप से बनाना होगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा वाइटल साइन देना है, वाइटल साइन नॉर्मल वैल्यू क्या रहेगा, पेशेंट वैल्यू क्या है, रिमार्क क्या रहेगा। वाइटल साइन में क्या क्या आता है, ब्लड प्रेशर आता है, पल्स, टेम्परेचर, रेस्पिरेशन आता है, राइट। तो आप ये पूरा मेंशन करेंगे, नॉर्मल है नहीं है, अगर अप हो चुका है तो वो भी मेंशन करेंगे, अगर पेशेंट का वैल्यू क्या है वो देखेंगे, ठीक है।
इसमें है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट क्या है इसमें, ड्रग नेम और इसमें डोज कितनी है, रूट क्या रहेगा, टाइम, एक्शन, राइट। इसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा फिजिकल एग्जामिनेशन लेंगे, ठीक है। इसमें क्या आएगा, बेस लाइन डाटा, वेट क्या है, हाइट क्या है, पल्स क्या है, रेस्पिरेशन क्या है, जनरल अपीयरेंस। इसमें आप क्या करेंगे, नरिशमेंट नॉट प्रॉपर दे रहे हैं, यानी कि अगर आप इसमें कुछ भी कोई चीज़ दे रहे हैं तो प्रॉपर से दे रहे हैं, नहीं दे रहे, वो सब मेंशन करना है। बॉडी फ्लूइड क्या है, प्रॉपर है, स्टेटस क्या है, एक्टिविटी क्या है, स्किन कंडीशन क्या है, स्किन जो कंडीशन है वो क्या है, जैसे रेड हो चुकी है, टेक्सचर क्या है, स्मूथ है। इसके बाद हेड आ जाएगा, ठीक है, आइज़ आ जाएगा, नेक्स्ट आ जाएगा। इसके बाद ईयर एंड नोज़, ठीक है, और इसके बाद आ जाएगा एक्सट्रीमाइट एंड नेक्स्ट आ जाएगा इसमें जेनाइटेलिया, राइट। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे नर्सिंग असेसमेंट। इसमें आपको कुछ पॉइंट्स लिखना होगा। पॉइंट्स में से आप छः से सात पॉइंट्स लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब पेशेंट को क्या दिया जा रहा है, उसका वेट डेली का चेक किया जा रहा तो क्या है, अगर एनजाइटी एंड स्ट्रेस है तो उसके बारे में बताना होगा, और अ, मतलब कितना वो उनका जो अल्कोहल है इनटेक कर रहा है वो सब देना होगा आपको, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है नर्सिंग डायग्नोसिस। इसमें भी पाँच से छः पॉइंट आपको लिखना है। नर्सिंग डायग्नोसिस में क्या क्या है वो सब देना होगा आपको, राइट। इस टाइप से भी आप लिख सकते हैं, चाहे तो आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं। वैसे तो जो, अ, अगर टॉपिक अगर सेम दिया जा रहा है असाइनमेंट का तो आप इस टाइप का भी बना सकते हैं। अगर टॉपिक अलग है तो मतलब आप कुछ और भी उसमें, अ, प्रेज-, मतलब शो या मेंशन कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट इसके बाद देंगे ये nursing diagnosis, goal, planning, implementation, evaluations रहेगा। तो मैं आपको क्लोज से दिखा देती हूँ, एक बार आप इसे अच्छे से देख लीजिएगा, राइट। और इसमें आपको पूरा मेंशन करना होगा टू रिड्यूस द एनजाइटी के बारे में, to check the anxiety level related to hospital, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट वही आएगा nursing diagnosis, goal, planning and implementations, evaluations के बारे में देना होगा आपको। इसके बाद नेक्स्ट यही आएगा नर्सिंग, इसके तीन चार पेजेस आपको लिखना होगा, ठीक है। ये सेम रहेगा और ये भी सेम रहेगा। नर्सिंग डायग्नोसिस गोल में लिखना है टू रिड्यूस द पेन, ठीक है। और प्लानिंग क्या रहेगी, check the vital sign of the patient, right, provide safe nutrition, nourishment to the patient, ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन क्या रहेगा, इवेल्युएशंस क्या रहेगा, पेन है या नहीं है वो सब देंगे आप इसके अंदर। हेल्थ एजुकेशंस, इसमें आप करेंगे educate the patient family to keep the patient always happy. और uh, इसमें आप देंगे जो एजुकेट द पेशेंट है about AIDS in pregnancy, right. Next इसके बाद समराइजेशन क्या क्या है, self identification, biodata of patient, patient history, family history, family tree, vital sign, treatment, personal history, socio economic status, physical examination, nursing assessment, nursing diagnosis, nursing goal, nursing care plan, health education conditions, right. जो अभी जैसे मैंने आप लोगों से जितने भी अभी इसमें जो असाइनमेंट शेयर किया, क्या क्या आपने लिखा है वो समराइजेशन करेंगे आप। इसके बाद कंक्लूजन करेंगे, ठीक है। और इस टाइप जैसे fair and proper outcome that and include improve the patient condition, now the patient condition is the improved and then the period condition, right. Next आ जाएगा बिब्लियोग्राफी। बिब्लियोग्राफी जैसे मैं आप लोगों को बता चुकी थी, और आप कहाँ से बिब्लियोग्राफी देखकर लिख रहे हैं वो उस बुक का नेम। अगर आप किसी भी वेबसाइट से लिख रहे हैं तो वेबसाइट का आप इसमें शो करेंगे और मेंशन करेंगे, यानी अगर आप बुक से लिख रहे हैं तो इसमें राइटर का नेम, पब्लिश्ड क्या है, एडिशन क्या रहेगा, पेज नंबर, ये चीज़ें मेंशन करनी होती है, राइट। तो आज का जो हमारा असाइनमेंट था कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग सेकंड का था, और इसे बीएससी वाले और GNM वाले इसे बना सकते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, राइट। और इसमें अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ये पूरा आप लोगों को क्लियर भी दिख रहा है और आप इसमें भी देख करके बना सकते हैं, राइट। तो आज का टॉपिक था nursing care on AIDS in pregnancy, right. आज के लिए इतना ही, and thank you for watching my video.